उत्तर प्रदेश के कन्नोज जिले के सौरिक थाना क्षेतर में अग्यात कारणों से पत्तल के गोदाम में आग लग गई देखते ही देखते आग ने भीशन रूप ले लिया और पास की दो दुकानों को भी अपनी चपेट में ले लिया मौके पर पहुँची पुलिस वदमकल विभाग ने स्थानिये लोगों की मदद से आग पर काबू पाया आग से करीब पचास लाख रुपे गा सामान वह नगदी जलकर खाक हो गई आग से एक महिला दुकानदार भी जुलस गई पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है बताय जा रहा है कि संदिग्द परिस्तियों में पतल के गोदाम में आग लग गई थी आग ने पास ही में बबली की दुकान को भी अपनी चपेट में ले लिया बबली कुछ समझ पाती आग ने विकराल रूप ले लिया घटना की सूचना मिलते ही पुलिस वा फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुँच गई टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया आग से लाख और रुपई का सामान वर नगदी जलकर खाक हो गई आग बुझाते वे दुकानदार बबली सकसेना गंभी रूप से जुलस गई उन्हें उपचार के लिए सामुदाइक स्वास से केंद्र भेजा क्या पीडितों के मुताबिक आग से करीब पचास लाख रुपई का सामान जलकर राख हो गया है पुलिस ने मामले की जाँच शुरू कर दी है ऐसे ही लेटेस खुबरे पाने के लिए बेल आइकन को प्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें जब्सक्राइब का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब करें